आज खास मोके पे लाइव आईउ मैं बहुत खम लाइव आती हूँ दरसल थोड़ा सा लगे हुए है किसानों को समर्थन करने में उनका शिर्वाद लेने के लिए मेरी एक आप इसे अपील मानिये या वोटिंग मानिये या अपना सैयोग मानिये मेरा सभी से एक सवाल है पहली बात तो मैं बता दू कि मैं आज लाइव क्यूं आई हूँ मेरे देशवासी किसान भाई और यूवाओ से और मुझे किसानों की आवाज उठाने से कुछ संगठन कुछ लोग मुझे रोक रहे हैं क्यूंकि मैं किसान कल मुझे पता चला था कि मुझे वहाँ आने के के लिए रोक दिया रोक कह रहे हैं कि बात नहीं करनी है मीडिया से यह नहीं करना कुछ चंद संगट होनों ने कहा है ऐसा मेरी आवाज जो है यह मेरी खुद की आवाज नहीं है यह किसानों की आवाज है क्या मैंने देश के किसानों के लिए जो अपनी आवाज उठाई है क् और ये चंद संगटनों का फैसला कैसे हो सकता है क्योंकि मैंने तो पूरे देश के किसानों को अपना समर्थन दिया था ना कि मैं देश के किसानों के साथ हूं तो क्या ये पूरे देश के किसानों का किसानों की आवाज है कि पूरन पंडिती सांदोलन से दूर रहे और यहां पर आज़ दोलन में ना है कि किस नहीं को किसने अधिकार दिया कि किसानों की आवाज उठा रही हूं तो ये मुझे रोकें आज तक कोई एक ऐसी वीडियो भी नहीं है कि जिसमें मैंने किसानों के लिए गलत कहा हो या मैंने कोई गाली का सब्द मैंने इस्तेमाल करा हो हाँ हम लोग गाओं के हैं भई हम तो गाओं की भासा जानते हैं सीधी साधी इन लोगों की तरह नहीं जानते हैं राजनिती वाली भासा सीधी भासा जानते हैं क्या मैंने गलत किया किसानों का साथ दे करके मैं आज भी किसानों के साथ हूँ और इनके रोकने से नहीं रूकूंगे क्योंकि अगर कोई अधिकार मुझसे मेरा कैसे चीज़ सकता है और ये आप मुझे सब बता है जितने भी मेरे देश में युवा मेरे मेरे बात को अपनी समझते है किसान मेरे बात को अपनी समझते है कि हमारी गुडिया ने अपनी हमारी बात को जा करके रखा है तो वो बताए क्या ये सारे देश के किसानों का है बताईए यह जितने भी देस में मेरे किसान है जितने भी यूवाइग क्या उनका फैसला है कि पूनम पंडित आंदुलन से दूर रहे मैं क्यू रहू आंदुलन से दूर यह सवाल है मैं अपनी बात को रखूंगी उनसे सवाल करूँगी प्रेस कॉंफरेंस भी मैं करूँगी पूछूंगी ना जब मैंने अपना समर्तन दिया था मैं किसी संगटन से नहीं थी किसी से भी नहीं फिर बाद में मैं एक संगटन से जुड़ गई अब मैं जुड़ गई तो मैंने उन्होंने मुझे क्यूंकि सब्सक्रीफ दियुकर सब्सक्राइब दर रखनें के से अधिकार की आवाज उठाई आप लोगों की सच के लिए मैंने आवाज उठाई क्या मैंने गलत किया आप मुझे बताइए हागर आपको गलत लगे तो आप गलत बताना आपको लगे कि मुझे नहीं जाना यह आनदोलन में नहीं मुझे जाना है की सानों के साथ नहीं मुझे आवाज उठानी है तो मैं आप की आपके कहने से रुकूंगी जो देशकान दाता है उसके हैने से रुकूंगी जो यूवा Mission कसकंधान के कहने से हाफ कुंगूं है आप मुझे जवाब दीजिए मेरा सभी सरी क्वेस्ट है क्यों कर क्यों रहे ऐसा कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे जैसे यूवा की आवाज लोगों की आवाज जो है वो पहुंच रही है मेरे जैसे यूवा के जरिये कहीं ऐसा तो नहीं मुझे अटा करके ये लोग अंदर से चंद लोगों कहें क्या देश का यूवा और अनदाता चाहता है कि मैं पूनं पंडित आंदोलन में अपना समर्थ ना दू, आपके आवाज बनके, मैं मीडिया से बात ना करूं, आपके आवाज को मैं बनके जो बोलती हो उसको ना बोलू, जितने भी देश में, देशवासी हैं मेरे और जितने भी युवां हैं जितने भी किसान बुजुर्ग हैं जिनोंने कहा है कि पूर्णम पंडित की भासा से हमें दिक्कत है भाई हम तो गाउवाड़े आदि में मारे हाथ ऐसी बोलते हैं बताओ इसमें मैं क्या खर सकती हूँ गाउं में जाईए ना आप पता करिए कि गाउं में ऐसे बोलते हैं नहीं बोलते हैं अगर मैंने कोई अबदर व्य यह सभी का आदेश है मेरे लिए क्योंकि मेरे लिए जंता का अदेश किसानों का अदेश युवाव का अदेश महत्व रखता है ना कि लोगों का कुछ चंद संगठनों के जो महमान है जो नेता है उनका अदेश मेरे लिए माइने रखता है उनका नहीं रखता है मेरे लिए म बताईए मुझे कि क्या मैं आप किसान संग किसान अंदुलन को सहयोग नहीं करूं क्या बताईए अगर मैं किसान अंदुलन को सहयोग ना करूं तो क्या आगे इन फ्यूचर यूवाव को मेरी कोई जरूरत नहीं है क्या आप सभी बताईए मुझे क्यूं यह कहा गया मंच से कि पूनम पंडित की जो भाषा है वो दूसरी है कोई दूसरी कंट्री की थोड़ी ना मेरी भाषा है भाई आये तो हमारे गाओं की सबी लोग जानते हैं कहां कहां ये भाषा बोली जाती है दूसरी बात किस के कहने पर किन चंद लोगों के कहने पर ये मन्च से इन्होंने ये बात कही कि पूनम पंडित को वालेंटियर्स को कराया जाता है अवगत की इनको आने से रोके किस के कहने से आप उनके नाम बताईए ना क्योंकि मेरे मेरी मैनेज इनकी बात रखी है बहुत लोग है जो मुझे आशिर वाज देते हैं बहुत लोग है जो मेरे साथ में युवा खड़ा हुआ है मैं जानती हूँ सबी बहुत मेरे साथ में है तो वो भी तू जानना चाहते है कि आपने इसकी आवाज क्यों रोकी है किस के कहने पर रोकी है जो आप बता रहे हैं कि मन्च से निकला आई ये बात मंची पे जिन जिन लोगों ने मेरी दिक्कत जताई है मेरी वीडियो जताई है वीडियो पे आपती जताई है आप बताईए ना वो उन लोगों के नाम या आपने ऐसी जाके मंची से बोल दिया आपने देश का इतना नदाता मुझे सपोर्ट करता कि पुनम बंडित को आने से रोके लिया इसका मतलब कुछ सानों के सात्में कुछ लोग अंदर जिने हैं सामाजिक तत्व कहते हैं, यह लोग अपनी बासा में इसका मतलब अंदर से यह लोगा हमारे साथ में फिर से कुछ चीट करना चाहते है, कोई छोड़के चला गया, मेरी क्या गलती है इसमें, बियम सिंग जी छोड़के चले गए, लेकिन उनके लोग तो यहां पे है ना, किसानों के लिए मैनत कर रहे हैं ना, मैंने किसी जंगटन को अपना सपोर्ट थोड़ी दिया था, मैंने किसी दल को आदेश नहीं मानूंगी, आप देश की जंताकार किसानों का जो आदेश है, मैं उसको अपने सरमाते पे रखूंगे, अगर आप सभी लोग कहेंगे, कि आपको नहीं जाना है, अंदोलन में, हमें आपकी कोई जरूरत नहीं है, अंदोलन में, तो मैं बिल्कुल नहीं किस वीडियो में मैंने किसी नेता का अपमान किया क्या मैंने का मेरी गलती है शुरू से ये लोग मुझे रोक रहते मेरी गलती है कि मैंने अपनी बात को बेबाग बोला निडर होके बोला क्या आने वाले कल में जो यूवा हैं आने वाले कल में मेरे जैसा यूवा अगर आप पेवस्ता हुई आपको वो बताएए आप ऐसे थोड़ी किसी के लिए ऐसे बोलतेंगे यह मंच किसाने का है यह देजके किसानों का मंच है किसी चंद संगटन his का थोड़ी नहीं मंच है आप मुझे विप्र रॉल्बलम बताईए हम बात करते हैं और ऑफ मुझे समझाईए या फिर आप मेरे को बायो काट करके इनके किसानों के साथ में कुछ चीट करना चाहते हैं आप ये भी तो बताइए खारण बताइए जब पहले आप मेरे साथ में जो संगटन वहां पे हैं बहुत से लोग मेरे साथ में वीडियो में कहते थे हमारी बेटी हमारी बेटी किसान बनती हैं वो लोग वहां से छोड़ चोड़ कर भागेते क्या मैं चोड़ कर भागी मेरी तविद खरापती मैं तुरंत आके कंटीन singles किए कếu नई किया उन्ती तभी इनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तब से तो इनको कोई प्रॉब्लम नहीं得 दी संगठनों को पुलिस को प्रॉब्लम थी संगठनों को कोई प्रॉब्लम थी असल बात में यह है कि पूनम पंडिस से पुलिस को कोई दिक्कत नहीं है सिर्फ ऐसे ऐसे लोगों को दिक्कत है जो यूवाओं को रोकना चाहते है उनकी आवाज को दवाना चाहते है यूवा पढ़ा लिखा हो रहा है भाया तो फिर कैसे ने बोलेगा वो बताईए मेरे घाओं के जो किसान है मेरे जिले के किसान कितनी उम्मीद करते है मेरे राज्ये के किसान मुझसे कितनी उम्मीद कर रहा है मेरे देश का किसान मुझसे कितनी उम्मीद कर रहा है, मेरे युवा मुझसे कितनी उम्मीद कर रहा है, आने वाले कलम है, क्यों इनों ने ऐसा किया, ऐसा क्या इनों इनको लगा, वो कारण भी तो बताईए, या आप हमारे साथ कुछ धोका कर रहा है, मेरे जैसे बोलने वाल लोगों ने दवाने की कोशिश करी, क्या ये इनका प्लेट फोर्म है, नहीं, ये हमारे देश के अन्दाता का प्लेट फोर्म है, ये हमारे देश का जो अन्दाता है, उसका है, इनका थोड़ी ना है, आप सभी से मेरा नुरोध है, जितने लोग मुझे देख रहे हैं, अगर मैंने कुछ गलत किया है तो आप मुझे Personally भेज़ियेगा कि आपने ये गलत किया है मेरे inbox में चेक करूँगी अगर मैंने कोई गलत नहीं किया है अगर में आगे आप के लिए कुछ हूँ आपकी आवाज में बन सकती हूं तो मेरा सबी सैनुरोद है कि आप इस बात को उटाईए पूर्णम बंदित को क्यों रोखा जा रहा है क्या इनको अब मेरे से डर लगने लगा है बताइए क्या मेरे से डरने लगता है क्या ये चंद लोग पहले तो मुझे इनों ने सिर्फ एक बाणा चल रहा है कि सारा का सारा रूख मेरी तरफ आ जाए और मेरे किसानों का कुछ नुक्सान हो जाए अगर मैं वहाँ पे हूँ अगर वहाँ पे मैं हूँ सिर्फ एक चाय की और एक लंगर में जो बंडारा हमारा अमा लगा होता है उनके दो रोटी के गुनागार मैं हूँ और मैंने किसी से कुछ नहीं लिया, मैंने निस्वक्ष खाम किया, तो फिर इन्होंने मुझे क्यों रोका, क्या इन्हें मेरे बोलने से डर लगने लगा, बताईए आप मुझे, इनसे सवाल करिये, मेरा नूरोद है, 14-15 लाजार लो मेरे से एदिकार नहीं चीएंथा, कोई भी नेता मुझे यह इसाहें ही रहूं बेबाक जैसे मैं हूँ, ठीक, और मैं आप की आवाज बनू और मेरे से सीख मिलतीओ किसी को, किसी भी युवां को, तो आप भी बोलिए, आपको भी फिर ये रोकेंगे, और मैं चाहती हुश सब भी बोले की अपको कुछ बोल सकती हूं inflamет क्वारण हो गया ऑशा-जो मेरे बोलने से कहते हैं इसकी तो भाषा में दिक्कत वह घ exec लग अलग भाज़ाए बोली जाती है क्योंकि थोड़ा थोड़ा आप आप आगे चलो कि तो ऐसी महराया अला है ऊज हो पता करके महाया को कर बूल ले अपको नहीं पता है आप लोग कैसे बोलते हो किया मैंने एक बी गाली का इसतर्माल किया कि अदो प्षब्द ऐसा कहा, जो मेरे किसानों को आर्ट हुई हो, युवाओ को मेरी मज़े बजा से दुख हुआ हो, क्या मैंने कहा, या किसी भी बड़े नेता, में जिनके खिलाफ आज आंदोलन चल रहा है कि मैंने उनके लिए कोई गलत शब्द इस्तमाल किया क्यूं इनके लिए कोई गाली इस्तमाल की। हुआ तो क्यों इनों रोका पूछ है आप इन् account मेरा सबी दें जादा से जादा है है लेकिन मेरा अधिकार कोई संगठन या कुछ संगठन के जो नेता हैं जो हमारे work सात में ऐसा लग अंब मुझे इनकी इन कतों से कि यह धोका करने वाले किसानों के साथ मैं तो मैं किसी संगठन या किसी संगठन के नेता की वज़े से रुकने वाली नहीं हूं मैं संगठन की महताज नहीं हूं मैं अन्यदाता के समर्तन की महताज हूं और मैं यूवाओ के समर्तन की महताज हूं और मैलायों के सहयों किस मोहताज हूँ, मैं किसी संगडन की मोहताज नहीं, किसी दल की मोहताज नहीं, जब मैं किसी पार्टी से नहीं, आज तक मैंने किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं किया, कितनी भी विपक्ष में पार्टी हैं, किसी पार्टी को मैंने सपोर्ट नहीं किया, किसी पार्टी के ब अपनी आवाज रख रही है और मैं वहाँ से जाने वाली नहीं हूँ, मैं वहाँ से तब तक नहीं जाने वाली हूँ, तब तक मैं बोलती रहूंगी, तब तक इनको नया है ना मिल जाए, तब तक बैट के बात ना हो जाए, किसानों की और सरकार की, बात क्या पहल मैं बढ़ ये समस्या का समधान नहीं हो जाता और उसके बाद भी इनको कोई समस्या आती है किसानों को तो मैं बोलती रहूंगी अडिक रहूंगी अपनी बात में मेरा वादा में किसी की रोकने से नहीं रुकूंगी भाईया अगर मैं गलत हूँ मैं लाइव हूँ आप मुझे किसी यूवा की आवाज को ये दवाने की कोशिस करें, किसी सच की आवाज को दवाने की कोशिस करें, तो हजार बार ये लोग सोचें, साड़े सत्रे हजार लोग मुझे देख रहे हैं, और ये व्यूज बढ़ते रहेंगे, सबी लोग इतना शेयर करना कि इनके अंदर हिम्म लोःतना हो किसी युवा की आवाज को और सच की आवाज को यह धवा सके लाक बार ये सोचने मे पर मझबूर हों और तब भी यह धवा ना पाए यह मेरा वादा है आपसे कि मैं आपके साथ हूँ और मैं रहोंगी और मेरी रिक्वेंस्ट आपसे और मेरी विंती है कि आप जो निस्पक्ष है वो बात मुझे बताईएगा मैं सभी के कमेंट भी पढ़ती हूँ मैं सबी की वीडियो भी मैं देखती हूँ और मैं ये भी देखूंगी कि ये मेरा जो लाइव है ये कहां तक पहुँचा है किस-किस ने मेरा समर्तन किया है किस-किस ने मेरी बात नहीं देखोंगी लेकिन मुझे आपके आशिरवाद की जरूरत है युवाओ के साथ की मुझे बहुत जरूरत है क्योंकि मुझे इनकी इस हरकत से बिलकुल ऐसा साफ कि इसको निकालो भाईया ये किसानों की बात बहुत रख रही है क्योंकि अंदर भी तो ऐसा माजिक तत्व घुस गए है ना उनकी तो इनसे पहचान नहीं हो रहे हैं मेरी पहचान मुझसे पूसते हैं बिठा बिठा करके मेरी पहचान मुझसे पूसते हैं उनकी तो नहीं र को चलती है वो तो अपना समरतन किसान के लिए दे रहाया वो चले गया है बानु जी चले गजेंगे कि किसी भी बंदे से मेरा रिष्ता नहीं है जो किसानों को भी वेक्ती चुछा करद लिए जो बात थी आप बैट के निम्टाते आपने गलत किया तो यह भार-बार इस बात पर क्यों जोड़ दे ने उनकी पदा अधिकारी है उनकी यह है उनकी भाई मैंने उनको समर्थन अपना दिया किसानों को ना कि मैंने किसी संगतन को मैं उनके यहां गई उन्होंने मुझे किसानों के समर्थन कर रही हूं कि आवाज बार-बार मैं बोल रही हूं बार-बार मैं अपना पक्ष भी रख रही हूं किसानों का पक्ष मैं रख रही हूं तो क्या यह जो मैंने किया गलत किया भई मैं तो किसानों के साथ हूं ना मैं किसी दल की मौतास थोड़ी हूं मैं कि जुरू में आई थी किसानों के पास जब पूरे भारत में मेरे वीडियो देखे जाने लगे तो मैं वहाँ भी गई दौरा करने के लिए जैसे जाते हैं सिंगु वोडर टीगरी वोडर सब जगह में गई तो उन्होंने मुझे वहाँ पे संबान किया इन्होंने नहीं किया ज हाज भी किसानों के दौर और में रहूंगी कितनी यह कुशिश कर लें आगे भी में रहूंगी यह महिला warto K्या टालब की और कि आने ये मैंने बात रखी, मैंने तो कुछ बात गलत ही नहीं रखी, इनका धर की इस बात की मुझे टेंसन है, की बताओ, ये इनका फैसला है, या देश के किसानों का फैसला है, देश के युवाओ का फैसला है, कि पूरम पंडित आंदोलन में सपोर्ट नहीं कर सकती है, तो मुझ आनूंगी कैसे जो नेगटिव लोग हैं वो मुझे मेरे इन बॉक्स में करें मैसीज और जो पॉजिटिव है जिनको लगता है कि हाँ हम ये बात बोल सकते थे हमारी बात पूनम पंडित ने बोली है तो वो लोग इस वीडियो को इतना शेयर करें मेरा अनुरोध है इतना शे इससे कष्ट महसूस कर रहा है ये चंद संगटनों की बाती मैं समझ जाओंगी फिर एक वीडियो बना करके डालूंगी लाइव आओंगी मैं आप सभी से बात करूंगी मुझे जरूर बताईएगा प्लीज भूलिएगा नहीं मेरा रिक्वेस्ट है सभी से